भारत में खेला जा रहा वंडे वर्लकप 2023 अब अपने आखरी पड़ाओ पर पहुँच चुका है हाला कि वर्लकप के बीच आज पूरा देश दिपावली का तियोहार बड़े ही धूमदाम से सेलिब्रेट कर रहा है जब पूरा देश दिवाली मना रहा है तो टीम इंडिया भला कैसे पीचे रह सकती है भारतिय टीम के सभी खिलाडियों ने भी दिपावली को बड़े ही धूमदाम से सेलिब्रेट किया सोशल मीडिया पर टीम के कहीं साइक तस्वीरें और फोटोज वायरल हो रही है जहां पर टीम के सभी खिलाडियों को दिपावली का तियोहार मनाते हुए देखा जा सकता है टीम इंडिया को आज दिपावली के दिन ही नीदरलेंड्स के खिलाफ अपना आकरी लीग मैच खेलना है हलाकि उससे पहले टीम के सभी खिलाडियों ने और सभी सपोर्टिंग स्टाफ ने एक साथ मिलकर दिवाली को सेलिब्रेट किया सभी खिलाडी भारतिय एथनिक लूप में नजर आए सभी ने ट्रेडिशनल कुर्टा पाजामा बहना हुआ था जाए टीम का कोई खिलाडी हो या फिर सपोर्टिंग स्टाफ सभी के चेहरे की खुशी अलगी नजर आ रही है विराट गोली अपनी वाइफ अनुशका शर्मा के साथ नजर आए तो रोई शर्मा ने भी अपनी पतनी रितिका के साथ सोशल मीडिया पर तस्वीर शियर की रविंदर जड़ेजा को भी उनकी पतनी के साथ देखा गया जबकि केल, राहुल, शुबमन गिल, इशान किशन, मौममस सिराज, मौममस शमी, जस्पृत बुम्रा सभी दिपावली के जश्न में नजर आए बिसी सी आई ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो भी शेयर किया है जहाँ पर सभी को हसते, केलते, मिठाई या खाते, जले भी खाते हुए देखा जा सकता है साथी अगर टीम इडिया के परफोर्मेंस की बात करें तो टीम इडिया फिलाल कमाल की फॉर्म में है भारत ने अभी तक आठ मैच खेले हैं और सभी में जीत का स्वाथ चका है टीम इडिया को खिताबी जीत का प्रबल दावेदार माना जा रहा है भारते टीम आज नीदरलेंट्स के खिलाफ अपना आखरी लीग मैच खेलने मैदान पर उत्रेगी ये मकाबला मैंगलूरू के एमचिनना स्वामी क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा नीदरलेंट्स के साथ होने वाले मैच में दुनिया भर के क्रिकेट फैंस टीम इंडिया की एक तरफा जीत की आस्क लगाए बैठे हुए है अगर ऐसा होता है तो वर्ल कप के इतियास में पहला मौका होगा जो भरते टीम ने लगातार 9 मकाबले जीते हूं टीम इंडिया के सेमी फाइनल की बात करें तो भरते टीम का सेमी फाइनल 15 नवेंबर को मुंबई के एतिहासिक वान केडे स्टेडियम में खेला जाएगा ये मैच न्यूजिलेंड के साथ होगा हाली में जब न्यूजिलेंड के साथ टीम इंडिया ने अपना लीग मैच खेला था तब कीवी टीम को दूल चटाई थी हलाकि न्यूजिलेंड के साथ भारते टीम के आकड़े बिलकुल भी अच्छे नहीं रहे हैं पिछले 20 सालों में न्यूजिलेंड और भारत के बीच आईसी सी इवेंट में कीवी टीम का पड़्डा थोड़ा सा भारी रहा है हलाकि न्यूजिलेंड की बात करें तो वो भी कमाल की फॉम में है टीम ने 9 मैच में 5 चीते और 4 में हार का सामना करना पड़ा टीम 10 अंको के साथ पॉइंट सेटेबल में 4 पायदान पर रही कि आपको याद दिला दें कि 2019 में भी भारत और न्यूजिलेंड के बीच ही वर्ल्ल कप सेमी फैरल मैच खेला गया था तब टीम इंडिया को बहत करीबी मुकाबले में हार मिली थी हला कि टीम इंडिया इस बार न्यूजिलेंड से अपने सभी पुराने हिसाब चुकता करना चाहेगी हला कि ये तो बात हुई मैच की लेकिन फिलाल टीम इंडिया के सभी खिलाडी दिपावली के जश्ट में डूबे हुए हैं आप सभी को भी न्यूजिशन परिवार की ओर से तिपावली की हार देख्शुप काम ना है ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कमेंट शियर करना बिल्कुल न भूले